नमस्कार मित्रों, मैं Avinash Ranjan Gupta आप सभी का अपने चैनल पर हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। आज के इस व्याकरण सीरीज के अंतर्गत हम इस व्याकरण पाठ का आद्योपांत अध्ययन करने वाले हैं। आप इस व्याकरण पाठ को बड़े अच्छे से समझने की कोशिश कीजिए, क्योंकि वीडियो के अंत में इससे जुड़े हुए कुछ वर्कशीट भी आपको दिए जाएंगे जो आपको व्याकरण को समझने में और भी सहायता प्रदान करेंगे। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें।
नमस्कार, आप आगे हैं मेरे कंप्यूटर की स्क्रीन पर और यहाँ हम विचार करने वाले हैं संकर शब्दों पर, जिसे अंग्रेजी में हाइब्रिड वर्ड्स कहते हैं। तो सबसे पहले हम लोग ये जानेंगे कि संकर शब्द होता क्या है। देखिए, हिंदी में कुछ ऐसे भी शब्द हैं जो उद्भव अर्थात उत्पत्ति की दृष्टि से पूर्णतः कंप्लीटली एक भाषा से संबंधित ना होकर एक से अधिक भाषाओं से संबंधित होते हैं। इस प्रकार के दो भिन्न भाषा स्रोतों से बने हुए नए शब्द को संकर शब्द कहते हैं। हम लोग अब ये समझेंगे कि संकर होता क्या है। देखिए, ये ऑरेंज है जिसे संतरा कहते हैं और ये ब्लड ऑरेंज है जिसे माल्टा कहते हैं। ये भारत में उगाया जाता है और ये पाकिस्तान में उगाया जाता है। ये दो क्लोजली रिलेटेड प्लांट्स है, मतलब इनके रूप, गुण और क्वालिटीज़ के आधार पर ये दोनों बहुत ही क्लोजली है। इन दोनों को हाइब्रिड तरीके से क्रॉस पॉलिनेशन के माध्यम से एक नया फल बनाया गया जिसे कहते हैं कीनू। तो ये है संकर का उदाहरण। जब दो क्लोजली रिलेटेड प्लांट्स को हाइब्रिड तरीके से क्रॉस पॉलिनेशन किया जाता है तो जो नया फल बनाया जाता है उसी को हम लोग कहते हैं संकर पद्धति। उसी प्रकार यहाँ देखिए, ये है ब्रोकली और ये है कॉलीफ्लावर। इन दोनों को हाइब्रिडाइजेशन करके जो एक नया बनाया गया उसे कहते हैं ब्रोकोफ्लावर। संकर शब्द के अन्य नाम देखिए, दुभाषाई या विमिश्र शब्द का प्रयोग हम संकर शब्द के स्थान पर कर सकते हैं। अगर एग्जाम में दुभाषाई शब्द क्या होता है या विमिश्र शब्द क्या होता है ऐसे सवाल आए तो कंफ्यूजन में मत पड़िएगा, उसका मतलब भी हुआ संकर शब्द। वास्तव में ऐसे शब्दों के लिए संकर शब्द का प्रयोग भाषा विज्ञानी द्वारा तिरस्कृत भावना से किया जाता है। संकर शब्द जो नाम है वास्तव में ये सही नाम नहीं है, सही नाम दुभाषाई या विमिश्र शब्द ही है। संकर शब्द के लाभ, संकर शब्द से हमें क्या-क्या लाभ हो सकते हैं। देखिए, संकर शब्दों के प्रयोग से आप अभिव्यक्ति के क्षेत्र में श्रेष्ठता हासिल कर सकते हैं और साथ ही साथ इससे आपके शब्द भंडार अर्थात वोकेबुलरी में भी वृद्धि होगी। तो इस तरीके से हम लोग देखते हैं संकर शब्द के अनेक लाभ भी हैं।
अब हम लोग आते हैं संकर शब्द पर। यहाँ जो हम लोग संकर शब्द पढ़ने वाले हैं वो है हिंदी और फारसी के संकर शब्द। जैसे देखिए कामकाज, हम लोग अधिकतर बोलचाल की भाषा में बोलते हैं कामकाज, तो काम जो है वो हिंदी का शब्द है, लेकिन काज जो है वो फारसी का। काम धंधा, धंधा जो है वो फारसी का है, काम हिंदी का। खेल तमाशा, ये हिंदी, ये फारसी। गई गुजरी बातें, गई हिंदी है, गुजरी फारसी है। दाना पानी, तो यहाँ देख लीजिए दाना जो है वो फारसी है और पानी जो है वो हिंदी है। चोर दरवाज़ा, देख लीजिए ये जो चोर है वो हिंदी शब्द है, दरवाज़ा फारसी। उसी प्रकार चोर बाजार, मोमबत्ती, मोम जो है वो फारसी है और बत्ती जो है वो हिंदी शब्द है। दुख दर्द, दुख तो हिंदी है लेकिन दर्द है फारसी। राज दरबार, राज हिंदी है और दरबार फारसी शब्द है। उसी प्रकार देखिए गली मोहल्ला, गली हिंदी है, मोहल्ला फारसी है। गुलाब जामुन, गुलाब फारसी है, जामुन हिंदी है। सब्जी मंडी, सब्जी फारसी है और मंडी हिंदी है। तो इस तरीके से हम लोग ऐसे शब्दों का प्रयोग अपने डे टू डे लाइफ में करते हैं, लेकिन हमें ये पता ही नहीं चलता कि हम जिस शब्द का प्रयोग कर रहे हैं वास्तव में वो संकर शब्द है। उसी प्रकार आप देखिए हिंदी अरबी संकर शब्द, जैसे आप देखिए यहाँ है अजायब घर। इसके बारे में एक खास बात यह है कि अरबी में अजीब जो है, जिसको हम लोग पिकुलियर कहते हैं, अजीब का बहुवचन होता है अजायब, अजायब। और घर का मतलब तो घर, तो एक ऐसा घर जिसमें बहुत सारी अजीब अजीब चीज़ें रखी हों, जिसे आप लोग अंग्रेजी में कहते हैं म्यूजियम और हिंदी में कहते हैं संग्रहालय। तो याद रखिएगा अजायब कहने का मतलब अजीब का बहुवचन। ठीक उसी प्रकार अगर आप लोग आम आदमी देखते हैं, आम आदमी, लेकिन अगर मैं पूछूं आम का बहुवचन क्या होगा तो आपको बताना पड़ेगा आवाम। आम का बहुवचन आवाम होता है। उसी प्रकार अगर मैं पूछूं आपसे खबर का बहुवचन क्या होता है तो आप कह देंगे झट से खबरें, लेकिन नहीं, वास्तव में खबर का बहुवचन होता है अखबार। अरबी में बहुवचन बनाने का कुछ अलग नियम होता है। एक तरफा, तो एक जो है हिंदी और तरफा जो है अरबी। जेब कतरा, जेब जो है अरबी और कतरा जो है कतरने वाला, तो ये हो जाएगा हिंदी शब्द। रीति रिवाज, तो रीति देख लीजिए हिंदी शब्द है, रिवाज अरबी शब्द है। सफ़ा चट, चट जो है हिंदी शब्द है और सफ़ा जो है अरबी शब्द है। हंसी मजाक, हंसी हिंदी शब्द है, मजाक अरबी शब्द है। हुक्का अरबी शब्द, पानी हिंदी शब्द। जमा पूंजी, पूंजी हिंदी शब्द है और जमा जो है वो अरबी शब्द है। इमाम बाड़ा, इमाम बाड़ा अर्थात धर्मस्थल, मस्जिद, मंदिर, तो इमाम जो है वो अरबी शब्द है और बाड़ा जो है हिंदी शब्द है। दवा दारू, दवा जो है अरबी शब्द है और दारू जो है हिंदी शब्द है। लेकिन हाँ, यहाँ दारू का मतलब आप शराब के सेंस में मत लीजिएगा।
दवा दारू की आवश्यकता है जब कहते हैं तो इस दवा दारू को ये ये जो शब्द है इसे आप शराब के सेंस में ना लें। दारू का मतलब होता है लकड़ी लकड़ी। यहाँ पर आप जड़ी बूटी के संदर्भ में दारू को स्वीकार करेंगे। हमारे उड़ीसा में जगन्नाथ जी को भी दारू ब्रह्म कहते हैं। फारसी अरबी संकर शब्द। अब देखिए, कुछ ऐसे संकर शब्द भी है जिसका प्रयोग हम लोग हिंदी में करते हैं और वो अरबी और फारसी शब्दों के मेल से बने होते हैं, जैसे कम ज़्यादा, किराएदार, गर्म मसाला, जेब खर्च, दस्तखत अर्थात सिग्नेचर, नमक हराम अर्थात धोखेबाज, नमक हलाल अर्थात ईमानदार, शीश महल, हवलदार। हवलदार अर्थात किसी सेना में, किसी आर्मी में या किसी फौज में जो सबसे छोटे पोस्ट पर होता है उसे हम लोग कहते हैं हवलदार। अब तो सामान्य भाषा में इसे कांस्टेबल कहते हैं। अंग्रेजी हिंदी संकर शब्द, जी हाँ, आप देखते हैं और प्रयोग भी करते हैं रेलगाड़ी। तो देखिए, रेल जो है वो अंग्रेजी का शब्द है और गाड़ी हिंदी का। अग्नि बोट, जिसे आप लोग स्टीमर कहते हैं, स्टीमर, बड़ी बड़ी जहाजें, स्टीमर। तो अग्नि तो हो गया हिंदी और बोट हो गया आपका अंग्रेजी का। तो अंग्रेजी हिंदी, आप इसे संस्कृत और हिंदी के सेंस में भी ले सकते हैं। बम वर्षा, अर्थात जब आकाश से बम गिरने लगे या हवाई हमले होने लगे तो उसे हम लोग कहते हैं बम वर्षा। टिकट घर, देखिए टिकट अंग्रेजी घर। जेल खाना, डबल रोटी, रेडियो तरंग, कपड़ा मिल, सील बंद, बीमा पॉलिसी, बीमा हिंदी, पॉलिसी अंग्रेजी, लाठी चार्ज, लाठी हिंदी का शब्द है और चार्ज अंग्रेजी का। पुलिस ने आंदोलनकारियों पर लाठी चार्ज कर दिया। अपील करता, जिसने अपील किया है, क्रिकेट में हम लोग देखते हैं एलबीडब्ल्यू के लिए बॉलर अपील करता है तो वो कहलाता है अपील करता। अब अगर हम लोग हिंदी और संस्कृत के संकर शब्दों पर विचार करें तो इसमें देखिए जांच करता, मांग पत्र, ये सब आप इसमें डाल सकते हैं। कपड़ा उद्योग, तो इस तरीके के शब्दों को आप हिंदी संस्कृत के संकर शब्दों में रख सकते हैं। विविध संकर शब्द, ऐसे बहुत सारे संकर शब्द हैं जो अन्य अन्य भाषाओं से आकर मिले हुए हैं, उसको हम लोग कैटेगराइज नहीं कर रहे हैं, सामान्य रूप से यहाँ प्रस्तुत कर दे रहे हैं। जैसे ऑटो रिक्शा, तो ऑटो जो है वो अंग्रेजी शब्द है और रिक्शा जो है वो जापानीज शब्द है, तो इतना कैटेगराइज नहीं कर रहे हैं। ऑटो रिक्शा, खुफिया पुलिस, पानदान, छायादार, पाव रोटी, तो इस तरीके से ऐसे संकर शब्द होते हैं जो दो भिन्न भिन्न भाषाओं के मेल से बने होते हैं और ऐसे शब्दों के प्रयोग से हम लोग देखते हैं कि हमारी अभिव्यक्ति अच्छी हो जाती है और हमारा वोकेबलरी या शब्द भंडार जो है उसमें भी वृद्धि होती है। क्या अब संकर शब्द निर्मित होते हैं?
जी हाँ, आपके मन में ये सामान्य सा सवाल उठ रहा होगा कि क्या अभी भी संकर शब्दों का निर्माण होता है? तो जी हाँ, जैसे जैसे हम लोग तकनीकी क्षेत्र में आगे बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे संकर शब्दों का निर्माण होता जाता है। कभी-कभी हम लोग देखते हैं घुसपैठिए, तो ये भी एक प्रकार का संकर शब्द है। प्रकाशन के क्षेत्र में हम लोग देखते हैं आठ पेजी संस्करण, सोलह पेजी संस्करण, तो ये भी एक प्रकार का संकर शब्द है। तो इस तरीके से आप लोग देखेंगे कि संकर शब्दों का निर्माण अभी भी हो रहा है और ये आने वाले दिनों में भी होता रहेगा, क्योंकि शब्द निर्माण की जो प्रक्रिया है वो कभी भी समाप्त नहीं होती। तो इस तरीके से हम लोगों ने संकर शब्दों का अध्ययन किया। मेरा ये मानना है कि मेरा ये छोटा सा वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। एक्टिविटीज़ के रूप में या वर्कशीट के रूप में आप कमेंट बॉक्स में केवल दो संकर शब्दों का उल्लेख जरूर करें। धन्यवाद।